ओम नमः शिवाय। आत्मा त्वं गिरजामती सहचरा प्राणशरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधि स्थितिर् संचारा पदयो प्रदक्षिण विधे स्तोत्राणि सर्वा गिरो यद्यत् कर्म करोमि तत्तदखिलं शंभोस्तवाराधनम्। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ pandit चंद्रशेखर शर्मा। आपके लिए लेकर आए हैं आपका राशिफल। किसको मिलेगा इस हफ्ते मनचाहा प्यार, कैसा रहेगा आपका व्यापार, कैसा रहेगा आपका भाग्य का साथ, इसलिए देखते हैं। सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के जातकों के साहस में वृद्धि होगी, परिजनों का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा, लेकिन इस सप्ताह किसी से सोच समझकर ही वादा करना होगा, अन्यथा पूरे नहीं होने पर आपकी प्रतिष्ठा पर आंच भी आ सकती है। आपके करियर व कारोबार की दिशा में शुभ समाचार प्राप्त होंगे। इस कोरोना के काल में भी आपकी आय के नए स्रोत बनेंगे और संतान पक्ष की तरफ से भी कोई सुखद समाचार प्राप्त होगा, लेकिन सप्ताह के मध्य तक किसी अनजाने भय को लेकर मन चिंतित रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों के लिए समय बहुत शुभ है। सप्ताह के उत्तरार्ध में परिजनों के साथ हंसी खुशी समय बिताने का अवसर प्राप्त होगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी और जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। तो आपके लिए उपाय बता रहे हैं, आप हर सोमवार को भगवान शिव पर चावल चढ़ाएं। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृषभ राशि वालों के लिए यह सप्ताह किसी वजह से आपका मूड खराब रह सकता है, लेकिन आप अपने आसपास के लोगों पर इसका प्रभाव नहीं होने देंगे। किसी छोटी सी बात को लेकर उत्पन्न हुई गलत फहमी से समय रहते दूर कर लें, अन्यथा घर का माहौल खराब भी हो सकता है। नवविवाहित या नए प्रेमी जोड़ों के लिए यादगार समय बीतने वाला है। नए प्रोजेक्ट में बजट को लेकर विशेष सावधानी रखने की जरूरत है। खर्च को लेकर सतर्क रहें। इस सप्ताह नौजवान लोग कोई ट्रिप प्लान भी कर सकते हैं। तो आपके लिए यह उपाय है कि आप मंगलवार के दिन हनुमान जी के लिए लड्डू का भोग लगाएं। अब आते हैं मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के जो जातक हैं उनके लिए यह सप्ताह अपनी सेहत पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। साथ ही साथ दूसरों से अपेक्षा रखने की बजाय स्वयं की ताकत एवं क्षमता के बल पर आगे बढ़ना होगा। कैरियर कारोबार से जुड़ा कोई बड़ा फैसला लेने से पहले शुभ चिंतकों अथवा विशेषज्ञों की सलाह लेना ना भूलें। छात्रों का मन पढ़ाई से उचट सकता है। सप्ताह के उत्तरार्ध में आपके मनोबल में वृद्धि होगी और अपने विवेक और साहस के बल पर लंबे समय से चली आ रही समस्याओं का समाधान खोजने में आप कामयाब होंगे और इस दौरान नौकरी पेशा लोगों की कार्य क्षमता में निखार भी आएगा। लव पार्टनर के साथ चली आ रही अनबन खत्म होगी, प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी और अविवाहित लोगों का विवाह भी तय हो सकता है। इसलिए आपको उपाय बताने जा रहे हैं, आप गणेश जी के लिए दूर्वा चढ़ाएं। अब आते हैं कर्क राशि। तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए वैसे तो व्ययकारी समय तनाव में रखेगा, लेकिन प्रमुख ग्रहों की दृष्टि आपको उत्साहित भी रखेगी। राशिगत गुरु भी पक्ष की स्थिति रखेगा। आगे समय का पक्ष बना रहेगा। राशिगत चंद्रमा काम नहीं रुकने देगा। मेल मिलाप का मानस बना रहेगा। मध्य सप्ताह खास पक्ष का बनेगा। पुरानी हानि की भरपाई होगी और स्वास्थ्य भी सुधरेगा। अनर्गल काम में समय गुजर सकता है और जमीन जायदाद का विस्तार भी होगा। विरोधी गतिविधि में अंकुश बनाए रहेंगे। संतान पक्ष की खास चिंता का समाधान मिलेगा। वैवाहिक चिंता भी दूर होने के योग बन रहे हैं। तो आपके लिए जो उपाय बताने जा रहे हैं, आप पांच समीपत्र भगवान शिव के लिए किसी भी दिन चढ़ाएं। अब आते हैं सिंह राशि। तो सिंह राशि वाले जातकों को वेकेशन पर जा रहे लोग जी खोलकर इसका आनंद ले सकेंगे। आप अपनी जिंदगी स्वयं जियोगे। आर्थिक स्तर पर उन्नति के संकेत हैं। आमदनी बढ़ने वाली है। इस सप्ताह आप आराम के मूड में भी नजर आएंगे। कुछ दिन सुकून के बिता सकते हैं और किसी महत्वपूर्ण काम के परिणाम को लेकर डरे हुए लोगों को निश्चिंत रहना चाहिए, क्योंकि किस्मत उनके साथ है और आप सही खान-पान और सक्रिय जीवन शैली को अपनाकर फिट और सेहतमंद बने रहेंगे। लवर के साथ शानदार इवनिंग आउट के लिए भी जा सकते हैं। तो आपके लिए विशेष उपाय है कि आप अपने प्रेम का को गुलाब का फूल भेंट करें। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि के जो जातक हैं उनके लिए प्रोफेशनल क्षेत्र में काम के लिए पीठ थपथपाए जाने से आप और बेहतर करने के लिए प्रेरित होंगे। रोमांटिक स्तर पर आपकी बात बनने वाली है जिसे आप पसंद करते हैं।
उसकी तरफ से सकारात्मक संकेत मिल सकता है। मार्केटिंग या रिटेल के क्षेत्र में काम करने वाले अपना टारगेट पूरा करने में सफल रहेंगे और नया सहकर्मी आपको निवेश से संबंधित अच्छी सलाह देने वाला है। किसी कठिन घड़ी में आप एक अजनबी की मदद से बच सकते हैं। कोई महंगा सामान बार्गेनिंग प्राइस पर खरीदे जाने की भी संभावना है। तो आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं कि आप एक किलो साबुत मूंग किसी अनाथालय में दान करें। अब आते हैं तुला राशि। तो तुला राशि के जो जातक हैं उनको नवम चंद्रमा आपको कारोबारी मजबूती तो नहीं दिलाएगा, लेकिन बाहरी आश्वासन से उत्साह बना रहेगा, मेल मिलाप बना रहेगा। परिवार में धार्मिक प्रसंग बनेगा, दान पुण्य में रुचि रहेगी, धार्मिक पर्यटन यात्रा संभव है। आगे समय पक्ष का बनता चला जाएगा, तेजी से योजना क्रियान्वित होंगी, बिना मांगे बाहरी मदद मिल जाएगी। सप्ताहांत आय बराबर होने से अर्थ मजबूती बनी रहेगी। सेवा संबंधी बाधा दूर होगी, पदोन्नति की संभावना रहेगी, संतान की चिंता का निवारण होगा और सप्ताहांत में जमीन जायदाद का विस्तार भी होगा। तो आपके लिए उपाय बताने जा रहे हैं, आप एक पौधा अपने हाथ से बट वृक्ष का लगाएं। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनकी रोजमर्रा की गृह स्थिति नकारात्मक परिणाम दिला रही है। मांगने पर भी सहयोग का अभाव रहेगा, मेल मिलाप का अभाव रहेगा, आपका स्वास्थ्य नरम बना रहेगा। मध्य सप्ताह ठोस आश्वासन मिलने लग जाएगा। बिखरा कारोबारी काम समेटना आसान रहेगा। हित का काम तय होने की प्रक्रिया आरंभ होगी। प्रेम प्रसंग में निकटता व मधुरता बनी रहेगी और सप्ताहांत में आपके खास पक्ष का रहेगा। प्रस्तावित कार्य योजना तय हो जाएगी। स्वास्थ्य सुधरेगा। मध्य सप्ताह विवाद भी सुलझेगा। आय भी होगी और समय पक्ष का बना हुआ है। आपके लिए उपाय जो बताने जा रहे हैं, आप नित्य प्रति राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं उनको प्रेम प्रसंग में मधुरता बनी रहेगी। मौज शौक मनोरंजन में ही समय कटेगा। साझा वाले काम में अच्छा लाभ मिलेगा। कारोबारी अवरोध दूर करने में बाहरी सहयोग मिल जाएगा। प्रथम दो दिन नकारात्मक परिणाम देंगे। अपनों से विरोध भी उभरेगा। स्वास्थ्य का पाया कमजोर बना रहेगा। कारोबार में विरोधी गतिविधि हावी रहेगी। नुकसान की संभावना बनी रहेगी। मध्य सप्ताह समय में बदलाव से ठोस आश्वासन नकारात्मक समय में संबल बढ़ाएगा।
मांगने पर आपको सहयोग भी नहीं मिलेगा, लेकिन सप्ताहांत लाभ का बनने लग जाएगा। तो आपके लिए जो उपाय बताने जा रहे हैं, ओम प्राम प्रीम प्रोम सा शनैश्चराय नमः, इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें। अब आते हैं मकर राशि। तो मकर राशि के जो जातक हैं उनके सप्ताह की शुरुआत आपके उत्साह को बढ़ाने वाली रहेगी। संसाधन रहने से काम नहीं रुकेगा। बाहरी मदद और अंदरूनी सहयोग बना रहेगा। विरोधी गतिविधि हावी नहीं हो पाएगी। अपना हित आसानी से साध लेंगे। सप्ताह मध्य में मिश्रित गतिविधि बनी रहेगी। मेल मिलाप से काम बना लेंगे। बराबर रास्ता बनता चला जाएगा। आपकी कार्यशैली आपकी आलोचना भी कराएगी। हानि की बराबर संभावना रहेगी और मांगने पर आपको सहयोग नहीं मिल पाएगा। आगे सांत्वना तो आएंगी लेकिन काम नहीं बन पाएंगे। सप्ताहांत सुखद बन जाएगा, स्वास्थ्य भी सुधरेगा। तो आपके लिए उपाय है, आप आग के पेड़ पर नित्य प्रति तेल चढ़ाएं। अब आते हैं कुंभ राशि। तो कुंभ राशि के जो जातक हैं उनको पेशेवर या व्यावसायिक स्तर पर कुछ नया शुरू करने के लिए शुभ संकेत मिल रहे हैं। तो पढ़ाई के क्षेत्र में कुछ नया करने का शानदार मौका आपके सामने आने वाला है। तनाव से ग्रस्त लोग इससे निकलने में कामयाब रहेंगे। सकारात्मक विचार के साथ जीवन को नए सिरे से शुरू कर सकते हैं। वित्तीय स्तर पर जिस डर से आप जूझ रहे थे अब उससे छुटकारा मिलने वाला है। जल्द ही आमदनी के स्रोत बढ़ने के संकेत हैं। परिवार आपके साथ हर कदम पर रहने वाला है। आपको खुश रखने का भरसक प्रयास किया जाएगा। विदेश यात्रा पर जाने की संभावना बन रही है। आपके लिए जो उपाय बताने जा रहे हैं, आप भगवान शिव पर काले तिल जरूर चढ़ाएं। अब आते हैं मीन राशि। तो मीन राशि के जातकों को बड़ी सोच रखने का चमत्कार आपके व्यावसायिक काम में नजर आने वाला है। इसलिए स्मार्ट काम के जरिए सीनियर्स के साथ अच्छा तालमेल बनाने का प्रयास करें। पढ़ाई के क्षेत्र में किसी बड़े मकसद को हासिल करने में परिवार का सपोर्ट आपका आत्मविश्वास बनाए रखेगा। इस सप्ताह आप स्वयं को आर्थिक स्तर पर लकी महसूस करने वाले हैं। लक्ष्मी आप पर मेहरबान होने वाली है। अपने प्रेम संबंध को आगे के स्तर पर ले जाने के लिए पहल कर सकते हैं और नियमित व्यायाम प्राणायाम के जरिए आप फिट बने रह सकते हैं। आपके लिए उपाय है, आप नित्य प्रति भगवान शिव पर जल चढ़ाएं। ओम नमः शिवाय। मंत्रार्था सफला सन्तु सफला सन्तु मनोरथा शत्रूणां बुद्धिनाशाय मित्राणामुदयस्तवः। नमस्कार।